नमस्कार, मैं doctor Vipin Bansal, vastu consultant. मैं आप लोगों के साथ अपनी इस सीरीज़ में, जो कि Plot चयन से लेकर Plot शुद्धि तक, Plot शुद्धि से लेकर गृह निर्माण तक और गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक, इस सीरीज़ में मैं आप लोगों के लिए बहुत सारी वीडियो लेकर आया हूं। और आज मैं जिस विषय पर वीडियो बनाने जा रहा हूं वो है floor level. आपके घर के अंदर फ्लोर का लेवल कौन सी दिशा में ऊंचा होना चाहिए और कौन सी दिशा में नीचा होना चाहिए, वास्तुशास्त्र के अनुसार और मेरे अपने अनुभव और मेरे अपने अनुभव के अनुसार मैं आप लोगों को आज और कुछ खास बातें बताने जा रहा हूं। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आपका अपना घर बन रहा है और आपको बाद में पता चला है कि वास्तुशास्त्र के अनुसार आपके घर के अंदर कहाँ पर क्या कमी है, तो आप मेरी इस सीरीज़ को देखकर कम से कम अपने घर के अंदर आगे के सिस्टम को तो सही कर सकते हैं। आप मेरी इस सीरीज़ को शुरू से लेकर आखिर तक देखें। मेरी इस सीरीज़ में बहुत सारी वीडियो है और मैंने मैक्सिमम टॉपिक अपनी इस सीरीज़ में कवर करने की कोशिश की है। मेरे को vastu विजिट करते हुए 23 साल हो गए हैं और मेरा जो अपना अनुभव है वो अनुभव आप लोगों के साथ अपनी इस सीरीज़ में साझा कर रहा हूँ। आज का जो विषय है वो है floor level. वास्तुशास्त्र के अनुसार आपका घर का floor level कौन सी दिशा में ऊंचा होना चाहिए और कौन सी दिशा में नीचा होना चाहिए। आपका अपना Plot साउथ फेसिंग है और उसमें आप अपना घर बना रहे हैं। आपका अपना Plot है और Plot के अंदर डिपार्टमेंट के हिसाब से आपने फ्रंट के भाग में ओपन एरिया रखना है। तो मैं आपको कहूँगा कि आप अपने फ्रंट के भाग में जो एज पर नॉर्म्स है वो ओपन एरिया ज़रूर रखें। उसी के साथ जितना ओपन एरिया आप फ्रंट में रख रहे हैं उससे ज़्यादा ओपन एरिया आप बैक साइड में यानी North में रखें। और आपने ध्यान रखना है जो आपका अपने घर का South का भाग है, जो ओपन एरिया है, उसमें South-West कॉर्नर आपके घर के फर्श के लेवल से ऊंचा होना चाहिए। यानी जो बिल्डिंग आप बना रहे हैं उस बिल्डिंग के floor level से आपका South-West का ओपन एरिया ऊंचा होना चाहिए। वहाँ पर आप मिट्टी का लेवल ऊंचा कर सकते हैं, वहाँ पे ठोस चबूतरा बना सकते हैं और इसी के साथ आप वहाँ पर एक पहाड़नुमा स्टोन की चट्टान भी बना सकते हैं। ऐसे ही आपके बनी बिल्डिंग का, यानी जो बिल्डिंग आपकी बनने जा रही है उसके South-West कॉर्नर में आपने स्टोर बनाया हुआ है या मास्टर बेडरूम बनाया है या ड्राइंग रूम बनाया हुआ है, तो भी उसका floor level आपके पूरे फर्श के लेवल से ऊंचा होना चाहिए। चाहे वो दो इंच ऊंचा हो, चाहे एक इंच ऊंचा हो, चाहे तीन इंच ऊंचा हो, ऊंचा जरूर होना चाहिए। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, यदि आप एक्स्ट्रा ऊंचा नहीं कर सकते तो कम से कम इतना ज़रूर करें कि South-West से ऊंचा floor level करके उसका स्लोप रूम के North-East में जरूर लेकर आए और वो लेवल आपकी लॉबी के लेवल के बराबर होना चाहिए। ऐसा करने से भी आपका South-West का एरिया हल्का सा ऊंचा हो जाता है। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, आपने अपने South-West कोने में ड्रेसिंग एरिया बनाया हुआ है और साथ में टॉयलेट बनाई हुई है, तो उनका floor level भी आपने ऊंचा जरूर करना है। आपके South-West कॉर्नर में ड्रेसिंग एरिया बना हुआ है, टॉयलेट बना हुआ है या बनने जा रहा है, तो मैं आपको कहूँगा कि उसका floor level पूरे घर के floor level से ऊंचा होना चाहिए और floor level दो इंच तीन इंच ऊंचा करते हैं तो वो और भी अच्छा रहेगा। ऐसा करने से South-West जोन आपकी मजबूत हो जाती है। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, जो ओपन एरिया है आपका उसमें South-West में आपने ऊंचा चबूतरा तो बनाना ही है, उस एरिया को ऊंचा करना है और उसमें जो फर्श की ढलान है वो सारी ढलान आपकी North-East में, North में या East में जानी चाहिए। ऐसा करने से भी आपको अच्छे रिजल्ट जरूर मिलेंगे। जो साउथ फेसिंग घर आप बनाने जा रहे हैं उसके आपको पॉजिटिव इफेक्ट जरूर मिलेंगे। आपका अपना घर साउथ फेसिंग है और उसमें बैक साइड का यानी North साइड का एरिया ऊंचा है और South साइड का एरिया आपका नीचा है और आप ज़रूरत से ज़्यादा परेशान हैं, तो मैं आपको कहना चाहूँगा कि आप अपने घर का South का हिस्सा South-West कॉर्नर से South-East कॉर्नर तक ऊंचा करें। किससे? North के भाग से। North के भाग से South का एरिया ऊंचा होगा तो मेरा अपना ये मानना है कि जो आपकी अपनी समस्याएं हैं वो धीरे-धीरे करके आपकी समस्याएं खत्म हो जाएंगी, समाप्त हो जाएंगी। ऐसा वास्तुशास्त्र भी कहता है और मेरा अपना अनुभव भी कहता है। मैं हमेशा ही आप लोगों को वास्तुशास्त्र के साथ-साथ अपने अनुभव की जानकारी देता रहता हूं और मेरी इस सीरीज़ के साथ जुड़ने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसी के साथ मैं आपको एक बात और कहना चाहूँगा, आप मेरी वीडियो देख रहे हैं, आप अपना घर बना रहे हैं या आप कॉन्ट्रैक्टर हैं या आर्किटेक्ट हैं या आप बिल्डर हैं या आप इंटीरियर डिज़ाइनर हैं, तो आप मेरी इस सीरीज़ को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखें। मेरी यह सीरीज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा काम आएगी, क्योंकि मैं अपनी इस सीरीज़ में स्टार्टिंग से लेकर यानी Plot चयन से लेकर Plot शुद्धि तक और Plot शुद्धि से लेकर गृह निर्माण तक, गृह निर्माण से लेकर गृहप्रवेश तक कंप्लीट इस सीरीज़ के अंदर जानकारी दे रहा हूँ। मैं आप लोगों के लिए ये सीरीज़ बना रहा हूँ और आशा करता हूँ कि आप भी मेरी इस सीरीज़ को अपने सर्कल में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। मेरी इस सीरीज़ की कोई भी एक वीडियो आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़रूर शेयर करें। आप vastu सीख रहे हैं या आपको vastu सीखने की जिज्ञासा है तो आप मेरी ये सीरीज़ भी ज़रूर देखें। मेरी ये सीरीज़ आपको vastu के विषय के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी देगी, आपके लिए लाभकारी रहेगी। आपके बच्चे आर्किटेक्चर का कोर्स कर रहे हैं या सिविल इंजीनियर का कोर्स कर रहे हैं या इंटीरियर डिज़ाइनिंग का कोर्स कर रहे हैं तो मेरी यह सीरीज़ भी उन बच्चों के लिए ज़रूर लाभकारी रहेगी। मेरी इस सीरीज़ को आप अपने बच्चों को ज़रूर दिखाएं। आप अपनी किसी भी साइट के प्रति हमसे ऑनलाइन सलाह लेना चाहते हैं तो आप हमसे ऑनलाइन सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का हमारे यहाँ से वास्तुशास्त्र के अनुसार मैप बनवाना चाहते हैं तो आप हमारे यहाँ से मैप भी बनवा सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट पर हमें साइट विजिट के लिए इनवाइट करना चाहते हैं तो साइट विजिट के लिए इनवाइट भी कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, क्योंकि आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो आप हमारी पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें हमारे पिताजी ने वास्तुशास्त्र के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है और इस पुस्तक को प्रिंट कराकर उन्होंने समाज में भी बांटा और समाज ने इस पुस्तक को पढ़कर भरपूर लाभ भी उठाया और vastu के प्रति जागरूक भी हुए। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं तो हमारी यह पुस्तक आपके घर को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। आप हमारी यह पुस्तक मंगवाना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर संपर्क करके आप हमारी यह पुस्तक भी मंगवा सकते हैं। मेरे द्वारा इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी तो मेरी इस वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को आप अपने फैमिली और फ्रेंड्स के फेसबुक ग्रुप पर और व्हाट्सएप ग्रुप पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियो है उनकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं और आपने बहुत सारे उपाय भी किए हैं तो एक उपाय यह भी करके ज़रूर देखें। उम्मीद करता हूं कि आपकी जो समस्याएं हैं वो समस्याएं धीरे-धीरे करके कम ज़रूर हो जाएंगी, क्योंकि मेरा अपना तेईस सालों का अनुभव रहा है और मैंने ऐसे बहुत सारे घर देखे हैं जिनको कहीं से कोई रास्ता नज़र नहीं आया और उन्होंने अपने यहाँ पर छोटे-छोटे उपाय करके अपनी समस्याओं से धीरे-धीरे करके छुटकारा पा लिया। आप अपना कीमती समय निकालकर मेरी वीडियो देखते हैं, उसके लिए मैं आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करता हूं और मेरी इस वीडियो को आप शेयर जरूर कीजिए। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।